जैसे कि अगर आपके चेहरे पर दाग या धब्बे की प्रॉब्लम है, या फिर आपके चेहरे पर मुहासा हुआ है, या फिर मुहासा होने के बाद में आपके चेहरे पर मुहासे का निशान पड़ गया है, या फिर चेहरे पर छैया की प्रॉब्लम हो गई है, जिसे झाइयाँ कहते हैं, पूरे चेहरे पर झाइयाँ की प्रॉब्लम हो गया है, फिर आपके चेहरे पर किसी प्रकार का सर्जरी हुआ है, या फिर वैसे किसी प्रकार से आपके चेहरे पर दाग पड़ गया है, फिर आपके चेहरे पर कहीं पर डार्क डार्क है और कहीं पर लाइट है, जैसे कि अगर चेहरे के कहीं पर जैसे आंखों के नीचे पर ब्लैकपन हो जाता है तो उस समस्या में ये क्रीम लगाया जाता है। जो हमने आपको प्रॉब्लम बताया है, इन सारी समस्या में इस क्रीम का उपयोग किया जाता है। तो इसी क्रीम के बारे में आपको बताएंगे, इस क्रीम का उपयोग और कहां-कहां, किस समस्या, किस बीमारी में डॉक्टर के द्वारा ये क्रीम लगाने के लिए दिया जाता है, इस क्रीम का डोज क्या होता है, ये क्रीम दिन में कितनी बार लगाना है और ये क्रीम लगाने के बाद में क्या करना है, इसके बारे में पूरा डिटेल से जानकारी आज हम आपको हिंदी में देंगे। इसका साइड इफेक्ट क्या होता है, किन किन लोगों लोगों में ये क्रीम लगाने के बाद में साइड इफेक्ट क्या क्या देखने को मिलता है, इसके बारे में पूरा डिटेल से जानकारी आज हम आपको हिंदी में देंगे। ये जान लेते हैं इस क्रीम का उपयोग कहां कहां पर किया जाता है। या फिर आपके चेहरे पर मुहासा हुआ है, या फिर मुहासा होने के बाद में आपके चेहरे पर मुहासे का निशान पड़ गया है, या फिर चेहरे पर छैया की प्रॉब्लम हो गई है, जिसे झाइयाँ कहते हैं, पूरे चेहरे पर झाइयाँ की प्रॉब्लम हो गया है, फिर आपके चेहरे पर किसी प्रकार का सर्जरी हुआ है, या फिर वैसे किसी प्रकार से आपके चेहरे पर दाग पड़ गया है, फिर आपके चेहरे पर कहीं पर डार्क डार्क है और कहीं पर लाइट है, जैसे कि अगर चेहरे के कहीं पर जैसे आंखों के नीचे पर ब्लैकपन हो जाता है तो उस समस्या में ये क्रीम लगाया जाता है। जो हमने आपको प्रॉब्लम बताया है, इन सारी समस्या में इस क्रीम का उपयोग किया जाता है। जैसे कि ये क्रीम आप कब कब लगा सकते हैं, जैसे कि आप ये क्रीम सोते टाइम रात में अपने चेहरे पर जहां पर आपको समस्या है वो आप अपने चेहरे पर पार्टिकुलर एरिया पर इस क्रीम को अप्लाई कर सकते हैं रात को। जैसे कि ये क्रीम लगाने से पहले आप अपने चेहरे के किसी भी पार्ट पर जहां पर आपको समस्या है उसके थोड़ी सी जगह पर ये क्रीम लगा के टेस्ट करें। जैसे कि अगर आप लगाते हैं वहां पर लालीपना हो जाता है, या फिर वहां इचिंग की प्रॉब्लम होती है, या फिर खुजली होता है, या फिर रेडनेस की समस्या आती है, तब ये क्रीम आप उपयोग ना करें। कोई ऐसा समस्या नहीं होता है, फिर आप इस क्रीम को रात को सोते टाइम अपने चेहरे पर जहां आपके चेहरे पर पर्टिकुलर एरिया पर मैंने चेहरे आपने पूरे चेहरे पर आप इस क्रीम का अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि अब इस क्रीम के साइड इफेक्ट के बारे में जान लेते हैं। जिसे जैसे कि आप चेहरे पर क्रीम लगाएंगे, जिस एरिया पे आपने चेहरे पर क्रीम लगाएंगे वहाँ पर रेडनेस की प्रॉब्लम हो सकती है, खुजली हो सकती है, ईचिंग हो सकती है, और वहाँ पर लाली सा पड़ सकता है, स्वेलिंग सा हो सकता है। तो अगर आपको ये सब साइड इफेक्ट देखने को मिले तो ये क्रीम आप अपने चेहरे पर अप्लाई ना करें। और इसके अलावा अगर आपके आपको कोई दिक्कत, कोई परेशानी है तो आप अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क करके दवा लें। कोई भी दवा, कोई भी क्रीम आप अपनी मर्जी से उपयोग ना करें।